नमस्कार, स्वागत है आप सभी का जी राजस्थान में। मैं आपके साथ खुशबू खान और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। उदयपुर चाकूबाजी मामले में बड़ा अपडेट आ रहा है। घायल छात्र देवराज की मौत पर बड़ी खबर, सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर मिल रही है। पोस्टमार्टम के लिए तैयार हुए परिजन, सूत्र बता रहे हैं मृतक छात्र देवराज के पोस्टमार्टम की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर, हर एक अपडेट सबसे पहले जी राजस्थान पर। और जी राजस्थान आप लोगों से शांति बनाए रखने की अपील भी कर रहा है। बड़ी खबर, बड़ा अपडेट आप देख रहे हैं। देवराज की मौत पर बड़ी खबर, सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है। पोस्टमार्टम के लिए तैयार हुए परिजन, सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर, मृतक छात्र देवराज के पोस्टमार्टम की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो आखिरकार बात बनी है, यहां पर परिजन तैयार हो गए हैं, पोस्टमार्टम की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। बड़ी खबर, बड़ा अपडेट, हर एक अपडेट सबसे पहले जी राजस्थान पर। कोई अफवाह फैलाने का काम नहीं, कोई फेक न्यूज नहीं, सबसे पहले जी राजस्थान पर सही और सटीक खबर आप देख रहे हैं। और इसीलिए बार बार आपसे यही अपील कर रहे हैं कि अफवाहों पर ध्यान ना दें और संयम बनाए रखें। परिवार के साथ खड़े रहने का वक्त है, लेकिन संयम के साथ। घायल छात्र देवराज की मौत हो गई और उस पर यह बड़ा अपडेट मिल रहा है। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर मिल रही है। पोस्टमार्टम के लिए तैयार हुए परिजन, मृतक छात्र देवराज की पोस्टमार्टम की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं। आप देखिए, जब बातचीत का दौर चल रहा था उस वक्त की ये तस्वीरें हैं बातचीत के दौरान की। और माँ अब पूरी तरह से देखिए उनके आंसू सूख गए, बेसुध हो गई हैं। इंतजार यही है कि उनके बच्चे को जल्द इंसाफ मिले। बच्चा तो उनके पास नहीं रहा, बच्चा इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन इंसाफ जरूर मिलना चाहिए। हालांकि भजनलाल सरकार लगातार नजर बनाए हुए है, खुद मुख्यमंत्री मॉनिटरिंग कर रहे हैं, बचाने की भी हर मुमकिन कोशिश की गई थी। उदयपुर में आपने देखा कि एन बी हॉस्पिटल में लगातार डॉक्टर्स की, सीनियर डॉक्टर्स की टीम लगी थी। जयपुर से भी टीम भेजी गई थी, लेकिन तमाम कोशिशें नाकाफी साबित हुई, नहीं बचा सके बच्चे को।
ये एक परिवार को, एक बच्चे का बहुत बड़ा सदमा है। पूरा उदयपुर शहर उनके साथ है, सरकार उनके साथ है। सरकार ने जो प्रयास किए, बाहर से डॉक्टर्स बुलाना, सारे अपने यहाँ के डॉक्टर्स सब लगे रहे, तो सभी लोगों ने और सभी लोगों ने दुआ भी मांगी, लेकिन घाव कुछ ऐसा था, खून इतना बह चुका था कि सारी जो कोशिशें डॉक्टर्स ने की, बाहर से जो डॉक्टर्स आए उन्होंने भी की, और उसके बाद पूरी कोशिशें करने के बाद भी ऊपर वाले की जो इच्छा थी वो आज देवराज हमारे बीच नहीं है। लेकिन लेकिन ये है कि उनके परिवार को पूरा जो सहयोग है वो मिलेगा। सरकार भी कटिबद्ध है, हम सब लोग, आप सब और हमारी सबकी भी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह जो घटनाएं होती हैं उसमें पूरे परिवार को साथ दें और एक माहौल शांति का बनाए रखें, ताकि और जितने भी लोग हैं उनके व्यवसाय और अन्य चीज़ों पर और उदयपुर की प्रतिष्ठा पर भी आँच ना आए। तो आप सबसे अपील भी है कि कोशिशें सरकार ने भी की, डॉक्टर्स ने भी की, सबने की, आप सबने दुआएं भी की, लेकिन जो ईश्वर को मंजूर था वो हुआ। लेकिन अब हमें शांति रखनी है और आपसी सामंजस्य का भाव रखना है, एक दूसरे के मतलब दुख में शामिल होना है। इस वक्त ये उत्तेजना का वक्त नहीं है, एक परिवार को संबल देने का वक्त है।
सर, क्या सहायता के रूप में दिया जा रहा है, किस पे सहमति बनी है?
जो भी सहायता के रूप में अंदर उनके परिवारजनों से बात हुई है और सभी संस्थाओं ने मिलकर भी कहा है, सभी लोगों ने भी मिलकर, हम भी आगे आए हैं, तो सरकार ने भी अपनी तरफ से आगे, सरकार भी आई है, जो उनसे अधिक से अधिक उनके लिए हो सकेगा वो सब।
बच्चे के प्रति हमारी सभी की जो संवेदनाएं हैं, उन संवेदनाओं को ध्यान में रखते हुए पूरे उदयपुर वासियों से हमारी अपील है कि अनावश्यक रूप से कहीं भीड़भाड़ एकत्रित नहीं करें, माहौल को ख़राब करने की कोशिश नहीं करें। आज परिवार सदमे में है, उस सदमे में उनके प्रति सच्ची संवेदना यही होगी कि सभी अपने अपने घरों में शांति से बैठें, बेवजह किसी तरह का माहौल ख़राब करने की कोशिश नहीं करें, किसी अफवाह पे ध्यान नहीं देवें। पर्याप्त पुलिस बल, अगर किसी ने कोई व्यवस्था खराब करने की कोशिश करी तो उनके साथ सख्ती से पेश आने के निर्देश तमाम पुलिस बल को दिए गए हैं। धारा एक सौ चौवालीस भी शहर में लगी हुई है। अनावश्यक रूप से जगह जगह चौराहों पे, नुक्कड़ों पे खड़े होकर अगर जो युवा एकत्रित होने की कोशिश करेगा तो उनके खिलाफ भी हम सख्ती से पेश आएंगे। किसी भी सूरत में उदयपुर शहर की शांति को प्रभावित नहीं होने देंगे। आज आ, हमारी सबकी, शहरवासियों की यही कोशिश होनी चाहिए कि बच्चे के साथ जिस किसी ने ये अपराध किया है, अपराधी को सख्त से सख्त सज़ा दिलाई जाएगी। जैसा कि आपने देखा है, तुरंत अपराधी को गिरफ्तार भी किया गया है, उसके बाद की कानूनी कार्रवाई भी आपने देखी है और आगे इसको ट्रायल कोर्ट में भी लीगल अंजाम तक पहुंचाने के लिए इसको केस ऑफिसर स्कीम में भी लिया गया है, ताकि सख्त से सख्त सज़ा जल्दी से जल्दी हम करा सकें। आप सभी शहरवासियों से सहयोग की भी हम उम्मीद करते हैं।
उदयपुर में हुई इस घटना पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी। ग्राउंड पर मेरे सहयोगी बने हुए हैं, कोई भी अपडेट आएगा सबसे पहले आपको जी राजस्थान पर देखने को मिलेगा। लेकिन अब खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जयपुर के बजाज नगर में लूट की वारदात से हड़कंप मच गया, जहां पर कार में सवार होकर आए बदमाशों ने बाइक पर सवार डेयरी कलेक्शन एजेंट को टक्कर मार दी। कलेक्शन एजेंट के सड़क पर गिरते ही कार सवार बदमाश नकदी भरा बैग लेकर फरार हो गए। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जानकारी ली और इलाके में लगे सी सी टी वी कैमरों के फुटेज खंगाल रही है और कार सवार बदमाशों की तलाश में जुट गई है।
फुरखान अली नाम का व्यक्ति है जो ये सरस डेयरी कलेक्शन का काम करता है। विभिन्न जो डेयरी हैं उन पे से रोज़ का जो कैश का गल्ला होता है उसका कलेक्शन करके वो बैंक में जमा करवाने का काम करता है। तो बजाज नगर थाने से पहले एजी कॉलोनी के आसपास नज़दीक उसको एक गाड़ी ने आके टक्कर मारी और उसका जो बैग था वो लूट कर वहाँ से ले गए। गाड़ी को जो भी वारदात किए हैं उनको फॉलो करने में, ट्रेस करने में लगी हुई है, उसकी कार्रवाई चल रही है।